हाय गाइस, आप सब लोग कैसे हैं? आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे हैं और स्वस्थ हैं। और पिछले बार की तरह इस बार भी नया एक medicine related video में लेकर आया हूँ, जिसका नाम है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, Mediker shampoo, जो beauty tips है जुए के लिए। तो ये लेने से आपको कौन से फ़ायदे होने वाली है, ये शैम्पू यूज़ करने से आपको कौन से फ़ायदे होने वाली है, क्या साइड इफ़ेक्ट्स है ये लेने से, इसका पूरा डिटेल्स और जानकारी मैं दूंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा देखते रहिए। और एक बात, जो जो इस चैनल में नए हैं और पुराने हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन मिलेगा, इसमें दबा दीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही beauty tips, skin care और medicine related video, branded dental review डालते रहता हूँ, तो आपके मोबाइल में पहले नोटिफिकेशन मिलेगा बेल आइकन में दबाने से। तो ज़्यादा बात ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करें। आप देख सकते हैं Mediker shampoo जो एंटी लीक ट्रीटमेंट है और ये पाउच में आ रहा है, पैकेजिंग ऐसा है और ये पाँच रुपये में आ जाता है, सिर्फ पाँच रुपये में। हंड्रेड परसेंट नेचुरल एक्टिव्स है और ये कौन सी चीज़ों से बना हुआ है, विथ कोकोनट, नीम एंड कर्पूर से, ठीक है। तो लेडीज़ लोगों के लिए, जेंट्स भी लगा सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है, जो ये किसी को भी हो सकता है, लेडीज़ या जेंट्स। तो ये एक के बाद एक मैं बोलूँगा। ये आप ये क्वांटिटी में आ रहा है फाइव एम एल का, जो पाँच रुपये का है, और फिफ्टी एम एल का फिफ्टी रुपीज़ है। मार्केट में आपको ऐसा बॉटल मिल जाएगा, आपको, आप खरीद सकते हैं। Medicine store, pharmacy, dispensary, cosmetic shop, grocery, हर जगह में अवेलेबल है Mediker anti leak treatment shampoo, आप ले सकते हैं। तो ये फ़ायदा क्या है, जैसे कि आपके बालों में जुए है, खुजली ज़्यादा हो रहा है, लीक ज़्यादा है, छोटा छोटा सा जुए है, बहुत ऑयल, बहुत शैम्पू लगा लिया, डॉक्टर भी दिखा लिया, कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो आप ये Mediker anti leak shampoo जो जुए के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हंड्रेड परसेंट नेचुरल एक्टिव है शैम्पू, आप ये यूज़ कर सकते हैं। ये जुए के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और लीक वगैरह है, बच्चे हैं, बच्चे घर में बोलने लगता है कि बाल में खुजली खुजली हो रहा है ज़्यादा, लेकिन बहुत कुछ लगा लिया, कोई सॉल्व नहीं हो रहा है, तो आप ये Mediker shampoo ले सकते हैं, ठीक है। जुए के लिए बहुत ही और एंटी लीक के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद एक शैम्पू है। तो आपको बता दिया कौन सी चीज़ों में लगाना लगाना है। और एक बात, ये यूज़ कैसे करना है, आपको क्या करना है, ये आपको बाल, बालों को पानी से गीला कर लेना है, ठीक है। गीला करने के बाद सब लिखा है डायरेक्शन, हम देख सकते हैं यूज एट डायरेक्ट इस्तेमाल करने का तरीका। तो आपको बालों को गीला कर लेना है। पूरा गीला करने के बाद आपको क्या करना है, Mediker shampoo पूरा बालों पे अप्लाई करना है, अच्छे से अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आपको तीन चार मिनट के लिए छोड़ देना है, ठीक है। तीन चार मिनट के लिए छोड़ देना है। इसके बाद मतलब छोड़ देना है मतलब आपको क्या करना है, शैम्पू लगा के ऐसे ही रह, रहने देना है तीन चार मिनट। इसके बाद आपको क्या करना है, कंघी से धीरे धीरे कंघी से बालों को ऊपर से नीचे तक लाना है, जैसे कि छोटे छोटे जुए निकल आ जाए, ठीक है। इसके बाद आप क्या करें, बालों को अच्छे से धो लें, ठीक है। धोने के बाद फिर से आपको शैम्पू अप्लाई करना है, दो बार करना है, ठीक है। फिर से शैम्पू आपको लगाना है। लगाने के बाद इस सेम ही आपको तीन चार मिनट ऐसे ही रहने देना है। इसके बाद सेम ही बालों को कंघी से रगड़ के इसके बाद आपको धो लेना है, ठीक है। दो बार करना है। ये आपको महीने में चार हफ्ता करना है, ठीक है। इधर लिखा हुआ है हर संडे को वन टू थ्री फोर। अब संडे या मंडे ऐसा कोई बात नहीं है, जो संडे को ही लगाना है ऐसा कोई बात नहीं है, आप कोई भी डे में आप लगा सकते हैं, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा कोई। और साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो साइड इफ़ेक्ट तो है ही नहीं, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये महीने में फोर वीक्स, ठीक है, लिखा है use Medicare every Sunday for four weeks, ठीक है, और to break the leak cycle. आपको क्या करना है, महीने में चार बार हफ्ते में एक एक दिन आपको यूज़ करना है, वो भी दो बार करके। तो आप देखना आपको कैसा असर होता है, बहुत ही फ़ायदेमंद है। Hundred percent natural Medicare anti leak treatment shampoo है। तो उसका पूरा डिटेल्स बता दिया। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना और आपके दोस्तों के साथ, रिलेटिव के साथ शेयर करना, क्योंकि उनको भी ये प्रॉब्लम से झेल रहा हो तो उनको भी फ़ायदा हो सके। और एक बात जाने से पहले, चैनल में नए हैं तो पुराने हैं, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लेना। सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन दबा देना, क्योंकि मैं ऐसे ही medicine related video, beauty tips, dental care डालते रहता हूँ, तो आपके मोबाइल पहले नोटिफिकेशन मिलेगा। Thanks for watching my video. और एक बात जाने से पहले और एक बात सुन लीजिए, जाइएगा मत, क्योंकि कमेंट में ज़रूर बोलना, आपका कोई मेडिसिन से रिलेटेड, ब्रांडेड मेडिसिन से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो आप बोल सकते हैं। स्किन से रिलेटेड, ब्यूटी टिप्स से रिलेटेड, आपको दांतों के रिलेटेड ऐसा कोई जानकारी चाहिए तो ज़रूर निःशुल्क में आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है।
Thank you. मिलते हैं अगली वीडियो में। बहुत ही धन्यवाद वीडियो को फुल वॉच करने के लिए।